नमस्कार, मैं आर डी भारती और आप देख रहे हैं बिहारी सुल्तान। पिछले चौबीस घंटे का न्यूज़ लेकर हम प्रस्तुत हुए हैं और आपसे आग्रह है कि हम जो आपको न्यूज़ दे रहे हैं कुछ राजनैतिक है, कुछ आर्थिक है और कुछ आपके दैनिक जीवन से जुड़ा हुआ है। इसलिए पूर्णतः आग्रह है आपसे कि पूरा का पूरा वीडियो देखें, समझें कि हमारी सरकार क्या कर रही है, हमारे राजनीतिक दल क्या कर रहे हैं। जैसे कि समाजवादी पार्टी ने ऐलान किया उत्तर प्रदेश में कि उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी मूर्ति जो बनाएगी वो परशुराम जी की मूर्ति बनाएगी। भगवान परशुराम की मूर्ति बनाने जा रही है समाजवादी पार्टी, इसलिए ताकि ब्राह्मण वोट को इकट्ठा किया जा सके, रिझाया जा सके। परंतु प्रश्न यह उठता है, क्या कभी आपको सुनने को मिलेगा कि देश के किसी कोने में, किसी राज्य में पेरियार की भी मूर्ति बनेगी, ज्योतिबा फूले की भी मूर्ति बनेगी, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की ऐसी मूर्ति बनेगी जो देश में सबसे बड़ी हो? ऐसा कभी सुनने को नहीं मिलेगा, क्योंकि बहुजन समाज का वोट बिखरा हुआ है, प्रसाद वोट है और रिजर्व वोट ब्राह्मणों का हो गया है। हम देखते आए हैं, आपको हम पच्चीस तीस साल पहले की घटना भी बता सकते हैं। काफी दिनों से हम इस राजनीति को देख रहे हैं। पहले बहुजन वोट रिजर्व वोट हुआ करता था और जो जनरल वोट होता था उसके ऊपर लड़ाइयां होती थी, परंतु अब जो है सवर्ण वोट, जनरल वोट तो हो गया है रिजर्व, और बहुजन वोट पे लड़ाई होगी। वहां पर पचास प्रकार के नेता इकट्ठे हो जाएंगे कि हम भी बहुजन समाज के नेता हैं और हम भी बहुजन समाज के नेता हैं, सब के सब पहुंच जाएंगे बहुजन समाज का नेता बनने के लिए। लेकिन बात करेंगे परशुराम की, बात करेंगे वीर कुंवर सिंह की, फिर बिरसा मुंडा का नाम कौन लेगा? प्रश्न यहां पर यह है, पेरियार का नाम लेने वाला है कोई इस देश में? या ज्योतिबा फूले कभी कभी मूर्ति बनेगी? यह प्रश्न है आपके लिए। मत झूठ बोलिए, किसको बरगला रहे हैं, किसको धोखा दे रहे हैं। बहन मायावती अगर <clears throat> ब्राह्मणों के बारे में बात करें तो वो सवर्णवादी हो चुकी है। बाकी नेता के ऊपर यह उंगलियां नहीं उठती है। यहां पे बहुत सारे प्रश्न हैं कि बहुजन समाज को केवल समाज के नाम पर धोखा दिया जाता है, या यह समझा जाता है कि इन्हें जागरूक नहीं करना है, केवल अपना चेहरा दिखाना है और इनसे वोट लेना है। कभी भी विकास की बातें नहीं होती। मैं आपको जो सच्ची बातें बता रहा हूं, जो बैंक ने रिपोर्ट दिया है गवर्नमेंट को, आपका जी डी पी तो अब जीरो परसेंट पे आ रहा है, महंगाई दर छह परसेंट से ऊपर जा रहा है, बैंकों का ब्याज पांच साढ़े पांच परसेंट है, यानी अगर आप पैसा बैंक में रख देते हैं तो आपको साढ़े पाँच परसेंट तक मिल सकता है मैक्सिमम ब्याज, लेकिन महंगाई दर छः परसेंट है। यानी एक लाख रुपये अगर रखते हैं तो एक साल के बाद आपको एक लाख पाँच हजार रुपये करीब मिलेगा और महंगाई हो जाएगी एक लाख छः हजार, यानी फिर भी आप पचास हजार के करीब, फिफ्टी परसेंट करीब नीचे हैं। यहाँ प्रश्न यह उठता है, आखिर ऐसा क्यों हो रहा है? सारे बैंकों ने सरकार को रिपोर्ट दे दिया कि बीस लाख करोड़ का हमारा एन पी ए है। एन पी ए का मतलब नॉन पेमेंट अकाउंट, जो लोग कर्जा लिए हैं वो कर्जा नहीं दे रहे हैं। साथ में यह भी कह दिया, जो आप किसानों का कर्ज माफी करते हैं या किसी प्रकार का कर्ज माफी करते हैं वह इंक्लूड इसमें नहीं है, यानी उसको हमने नहीं जोड़ा है। तो आप समझ सकते हैं कि हमारा देश का जो अर्थव्यवस्था है वो कहाँ जा रहा है। रिपोर्ट तो यह भी आ रही है कि सवा करोड़ जो सरकारी नौकरी वाले हैं वो अब भूखे मरेंगे। आपने कभी सुना है घर का रसोइया भूखा मरे? कभी आपने सुना है? एक हजार से ज्यादा मैन्युफैक्चरिंग यूनिट दिवालिया हो गई, बैंक्रप्सी में आ गया है, हाथ खड़ा कर दिया, हमारे पास बनाने के लिए, प्रोडक्ट बनाने के लिए अब पैसे नहीं हैं और मार्केट में कस्टमर नहीं है। तब क्या होगा? समस्या यह है, रिजर्व बैंक के गवर्नर कह दिए कि अब तो किसान ही मालिक हैं, किसान से जो आय होगा उससे देश बचेगा। इसका मतलब आपके पास बीघा कट्ठा कुछ जमीन है, उसमें से अगर आप कुछ फसल उगा सकते हैं तो आपका जीवन आगे बचा हुआ रहेगा। बाकी जो लोग पैसे कमा कमा कर काम करते थे, कुछ खतरा दिखाई दे रहा है, कल को उनका क्या होगा ये समझ में नहीं आ रहा है। अब बात यह उठता है कि बैंक कैसे परेशान है। सरकार कह दे कि नोट छाप दीजिए, टकसाल आपके पास है, नोट रहेगा, लोगों के पास बांटे जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि बैंकों को उतना सोना चाहिए तभी तो उतना पैसा छापेगी। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में सोने की कीमत अच्छी है और आपको बता देते हैं कि फिलहाल तो पचपन और साठ के बीच में घूम रहा है सोना, लेकिन यह नब्बे हजार रुपये पर टेन ग्राम तक जा सकता है, यह अनुमान लगा दिया गया है। अब आप यह बता दीजिए कि जिस देश का नागरिक पांच किलो चावल के लिए लाइन में खड़ा हो, क्या वह सोने का जेवर पहन पाएगा?
इधर नब्बे हजार रुपये दस ग्राम का और पांच किलो चावल। और उस पांच किलो चावल के लिए भी हमारे देश के प्रधानमंत्री जी ये कह दिए कि सवा दो लाख करोड़ रुपये लगेंगे अगर नवंबर तक मैं आपको फ्री में पांच किलो चावल और एक किलो चना दूंगा तो सवा दो लाख करोड़। और बैंक ने यह कह दिया कि इस साल सवा दो लाख करोड़ का फ्रॉड भी हुआ है और ऊपर से कोरोना संकट भी है, यानी चारों तरफ से मार है। और जितनी भी राजनैतिक दल है वो जाति, धर्म, मूर्ति बनाने में, बाकी चीजों में व्यस्त है। मैं आपसे पूछ रहा हूं, हमारे देश की जनता क्या इस राजनीतिक दल वाले से पूछेगी कि मुझे कोई रोजगार का व्यवस्था करो भाई, हमारे बच्चे अब भूखे मरेंगे, और इसके लिए कोई स्कीम आएगी? क्या हमारे राजनीतिक दलों के घोषणा पत्र में यह लिखा होगा कि हमारे दल के कार्यकर्ता आपके बच्चों को नौकरियों के लिए प्रोत्साहन करेंगे, नौकरियां दिलवाएंगे, नौकरियां तो हम देंगे लेकिन हमारे कार्यकर्ता फॉर्म जरूर भरेंगे, आपके बच्चों को घर से निकालकर स्कूलों तक ले जाएंगे, आपका अर्थव्यवस्था ठीक करेंगे, बैंकों को हम गिरने नहीं देंगे और सरकारी संपत्ति कभी हम बेचेंगे नहीं। क्या ये बात कोई राजनीतिक दल करेगा? परशुराम की मूर्ति बनाएंगे, इधर राम मंदिर बनेगा। अगर आप ये कह दीजिए कि भगवान बुद्ध का भी एक बहुत बड़ा मूर्ति बना दीजिए, तो ये जहां ज्ञान मिला था भगवान बुद्ध को, यानी बोध गया, वहां ये मूर्ति नहीं बनाएंगे, ये अयोध्या में बनाएंगे और आपको समझाएंगे ये साकेत नगरी है, इसलिए यहाँ पे हम बना रहे हैं, क्योंकि वहां पर टकराव होगा, राजनीति गर्म होगी, फिर इनको वोट मिलेगा। बोध गया के नाम, बोधि मंदिर के नाम पर, जहां वो पीपल का पेड़ है, जहां ज्ञान का वो वृक्ष है, उसके लिए इनके पास कोई एफर्ट नहीं, कोई बातचीत नहीं। बात अगर होगी तो अयोध्या के लिए, ताकि राजनीति गर्म हो और इस नाम से इनको वोट मिले। इनके चेहरे अब बेनकाब हो रहे हैं, इनकी फितरत में है झगड़ा लगाना। अब जैसे राहुल गांधी जी अयोध्या जाएंगे, राम का गुणगान करते हैं, तो फिर आज तक ये क्यों कहते रहे कि वो काल्पनिक है? क्या जनता मूर्ख है इस देश की? जब चाहो तब आप काल्पनिक कह दो, जब चाहो तब आप असली कह दो। ये सब के सब आम जनता की भावनाओं से खेलते हैं, इनकी देश की अर्थव्यवस्था से इन्हें कोई मतलब नहीं। जब जब चाइना का सवाल उठता है बॉर्डर का, तो ये कहते हैं मोदी डर गया, मोदी कुछ बोलता नहीं। प्रश्न यह है कि चाइना और भारत लड़ेगा, वहां पर सेना लड़ेगी, मोदी कहां से आ गया? मोदी तो चुप है, ठंडा है। आप उसके पीछे पड़ रहे हैं। आप देश के लिए कुछ क्यों नहीं बोल रहे हैं? देश की जनता के लिए क्यों नहीं बोल रहे हैं? बैंकों से सवाल क्यों नहीं हो रहा है? और तो और सुनने में यह भी आया है State Bank of India, Bank of Baroda, Punjab National Bank, सब के सब के शेयर बेचे जाएंगे, प्राइवेट में जाएंगे। बैंक वाले तो यहाँ तक कह रहे हैं कि कुछ हम ब्रांचेज कम कर लेते हैं तो हमारा खर्चा कम हो जाएगा, क्योंकि बैंक अब चलने की स्थिति में नहीं है। और तो और एक सौ अड़तालीस ब्रांच को अभी तक मर्ज किया गया, यानी दो ब्रांच को एक जगह मिला दिया गया और कुछ स्टाफ की छटाई हो गई ताकि कुछ तो खर्चा कम हो। कहने का तात्पर्य यह है कि खर्चा कम करने की बात हो रही है, महंगाई बढ़ रही है और सबकी नज़रें टिकी हुई है कृषि के ऊपर, खेती बाड़ी के ऊपर। अगर आप गांव में हैं, आपके पास कुछ ज़मीन है अथवा ज़मीन में आप काम करने जाते हैं, खेतों में काम करने जाते हैं, तो आगे भी आपका चलता रहेगा। लेकिन किस दिन ये अनाउंसमेंट कर दें कि आज से चावल दाल नहीं मिलेगा या इसके रेट बढ़ जाएंगे, हर चीज़ के रेट बढ़ते जा रहे हैं। कहने का मतलब ये है कि जीने के लिए अनाज तो चाहिए ही चाहिए, रोटी तो लोगों को चाहिए ही चाहिए। अब सब कुछ कृषि पे रहेगा, बाकी हर चीज़ फेल होता हुआ नज़र आ रहा है। अगर अंतर्राष्ट्रीय समुदाय अर्थव्यवस्था में हेल्प करेगी तो आप गुलाम नज़र आ जाएंगे, आप गुलाम हो जाएंगे। प्रश्न केवल यह उठता है कि पहले पिटाई करके गुलाम बनाया जाता था, अब कर्ज दे के गुलाम बनाया जाएगा, खरीदा जाएगा लोगों को, और इस तरह से समस्याएं पैदा हो रही है। आपको मैं हर प्रकार की पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल सारी खबरें लेकर हर रोज प्रस्तुत होंगे। आप फिर हमसे मिलिए अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।
बिहारी सुल्तान को ऐसे हम सब्सक्राइब करते हैं, ये लाल रंग का। अब आपके सामने घंटी आ गया तो घंटी के ऊपर उंगली हम टच कर देंगे। प्रत्येक वीडियो का सूचना पाने के लिए हम ऊपर का ही घंटी दबाएंगे ताकि हमें सारा वीडियो मिलता रहे।